प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बुधवार को पंजाब दौरे के वक्त सुरक्षा में हुई चूक पर जहां एक तरफ गृह मंत्रालय ने राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी है, तो वहीं दूसरी तरफ इस मामले में चरणजीत सिंह सरकार एक्शन में नजर आ रही है। पंजाब में सरकार ने हाई लेवल कमेटी बनाने का फैसला किया है। ये कमेटी तीन दिन में अपना रिपोर्ट भी पेश करेगी। इसके साथ ही इस मामले पर कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी होगी। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में कल हुई चूक का मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुका है। वरिष्ठ वकील मनिंदर सिंह ने चीफ जस्टिस के सामने इस मामले को रखा है। कोर्ट ने याचिका की कॉपी पंजाब सरकार को सौंपने को कहा है। अब शुक्रवार को इस पर सुनवाई होगी। पंजाब सरकार की तरफ से बयान में कहा गया है कि पीएम मोदी के कल फिरोजपुर दौरे के समय उनकी सुरक्षा में हुई चूक की व्यापक जांच के लिए उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया गया है। एक आधिकारिक प्रवक्ता ने बताया है कि कमेटी में रिटायर्ड जस्टिस मेहताब सिंह गिल और गृह मामलों के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और जस्टिस अनुराग वर्मा होंगे। प्रवक्ता ने आगे बताया कि ये कमेटी तीन दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। उधर पंजाब बीजेपी के नेता पूरे मामले पर राज्य के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित से मुलाकात भी करेंगे। पौड़ी गढ़वाल के श्रीनगर में उत्तराखंड सरकार में उच्च शिक्षा, सहकारिता, प्रोटोकॉल, आपदा प्रबंधन और पुनर्वास, स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा कैबिनेट मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने श्रीकोट खेल मैदान का निरीक्षण किया। वहीं इस दौरान उन्होंने कहा कि श्रीकोट में बनाए जा रहे खेल मैदान का 8 जनवरी को लोकार्पण किया जाएगा। साथ ही बताया कि खेल मैदान का नाम सीडीएस बिपिन रावत के नाम पर रखा जाएगा।
देखिए, जो हमारा श्रीनगर सिरकोट का स्टेडियम बनना है, ये पूरे उत्तराखंड का सबसे बेहतरीन स्टेडियम बन रहा है। और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का, मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद देना चाहता हूँ कि श्रीनगर एक शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र है। यहाँ पे गढ़वाल विश्वविद्यालय है, एनआईटी है, मेडिकल कॉलेज है और हज़ारों छात्र छात्राएँ यहाँ पे पढ़ते हैं और करोड़ों रुपए की लागत से स्टेडियम बनना है। आठ तारीख को मुख्यमंत्री जी और मैं इस स्टेडियम का उद्घाटन और मैं रेल विकास निगम को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ।
कालाढूंगी में खेल और सांस्कृतिक उत्थान समिति के तत्वावधान में उत्तरायणी कौतिक 2022 का शुभारंभ किया गया। इस साल छठवीं बार उत्तरायणी कौतिक आयोजित किया जा रहा है। उद्घाटन समारोह में बतौर मुख्य अतिथि कनिष्ठ प्रमुख कोटाबाग कुलदीप तड़ियाल ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। उद्घाटन के अवसर पर कुलदीप तड़ियाल ने कहा कि इस प्रकार के सांस्कृतिक महोत्सव बेहद जरूरी हैं ताकि अपनी संस्कृति विरासत को बचाया जा सके और क्षेत्रीय प्रतिभागियों को भी एक मंच दिया जा सके।
आज उत्तरायणी कौतिक 2022 का शुभारंभ रामलीला मैदान झूला बाजार आंवलाकोट कोटाबाग में किया गया है। कोटादून खेल एवं सांस्कृतिक उत्थान समिति का इस कार्यक्रम को कराने के पीछे मुख्य उद्देश्य ये है कि सांस्कृतिक कार्यक्रमों को बढ़ावा दिया जाए, हमारी संस्कृति को बढ़ावा दिया जाए। साथ ही साथ इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारे क्षेत्र में जो प्रतिभाएं हैं बच्चों के बीच में, तो उन्हें भी एक मंच प्रदान किया जाए।
कानपुर के बर्रा थाना क्षेत्र में कमिश्नरेट साउथ जोन में दबंगों की दबंगई लगातार देखने को मिल रही है, जहां पर कुछ दबंगों ने एक युवक की बेवजह पिटाई कर दी। वहीं दबंग ने खुद को बीजेपी विधायक का भांजा ऋषु सिंह बताया है, जिसके बाद घटनास्थल पर मौजूद किसी शख्स ने इस पूरे मामले का वीडियो बना लिया और सोशल मीडिया पर इसको वायरल कर दिया। ग्रेटर नोएडा के दनकौर क्षेत्र में स्थित यमुना एक्सप्रेसवे पर करीब दो महीने पहले हुई एक युवक की हत्या का पुलिस ने अब खुलासा कर दिया है। पुलिस के मुताबिक किराए पर लेकर एक कार के ड्राइवर ने ही लूटपाट के उद्देश्य से उसकी हत्या की थी। पुलिस ने इस मामले में आरोपित ड्राइवर को क्षेत्र में स्थित गलगोटिया यूनिवर्सिटी के पास से गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से पुलिस ने मृतक का सामान भी बरामद किया है। पुलिस ने आरोपित को कोर्ट में पेश करने के बाद जेल भेज दिया है।
उत्कर्ष सिंह नामक एक व्यक्ति को लेकर के यह अपनी टैक्सी से मथुरा से गाजियाबाद छोड़ने के लिए चला। दनकौर थाना क्षेत्र में उत्कर्ष सिंह को नीचे उतार उतारा। उतारने के बाद तेज वाहन से आ रहे वाहन के आगे इसको धक्का दे दिया, जिससे यह घायल हो गया और इसका सामान लेकर के ये भाग गया। घायल को कैलाश अस्पताल में भर्ती कराया गया। दौरान इलाज इसकी मृत्यु हो गई। इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया।
धर्मनगरी हरिद्वार के भूपतवाला स्थित शांभवी धाम आश्रम में धर्म संसद कोर कमेटी की आपात बैठक आयोजित की गई। उत्तराखंड में विवादित बयानों को लेकर संतों पर हो रहे मुकदमे और हेट स्पीच मामले में एसआईटी का गठन होने के बाद इस कोर कमेटी की बैठक में एक मत होकर निर्णय लिया गया कि आने वाली 16 जनवरी को धर्म संसद से जुड़े संतों की तरफ से एक प्रतिकार सभा आयोजित की जाएगी। इस प्रतिकार सभा में उत्तराखंड के सभी हिंदुओं और पूरे देश के साधु संतों को आमंत्रित किया जाएगा। वहीं इस दौरान कोर कमेटी के साधु संत उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के खिलाफ नजर आए।
जिस प्रकार से अभी उत्तराखंड सरकार ने बिना जाँच पड़ताल के लगातार मुकदमे लिख रही है, मुल्लों के डर से एसआईटी का गठन किया है, वो उसके लिए संत समाज बहुत आहत है और उसके लिए हम प्रतिकार सभा 16 जनवरी को करने जा रहे हैं। 16 जनवरी को बैरागी कैंप में हरिद्वार के हम प्रतिकार सभा करेंगे, जिसमें यह संदेश देंगे देश को कि किस प्रकार से अपने धर्म की रक्षार्थ उठाई गई बातों को गलत तरीके से कुछ वामपंथी ग्रुप द्वारा उसको मोड़ करके ऐसा बनाया गया कि संत समाज खलनायक है।
मुरादाबाद में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर बयान देते हुए उन पर सवाल खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि योगी जी बड़बोलेपन के शिकार हैं, बुजदिल हैं, अगर हिम्मत है तो योगी जी अजय मिश्रा उर्फ टेनी के घर पर बुलडोजर चलाकर दिखाएँ। वहीं आगे अजय कुमार लल्लू ने कहा कि इंद्रकांत मणि दुबे की हत्या हो गई, हिम्मत है तो एसएसपी के घर पर बुलडोजर चलवाएँ। सपा बीजेपी ना ही किसान की बात करते हैं और ना ही सड़क पर संघर्ष की बात करते हैं। भगवान भी अब इन दोनों से नाराज हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की ही सरकार बनने जा रही है।
देखिए, योगी जी बड़बोलेपन के शिकार हैं, बुजदिल आदमी है। अगर हिम्मत है योगी जी में तो अजय मिश्रा टेनी के घर पर बुलडोजर चलवाए ना, है हिम्मत? एसआईटी की तो हिम्मत नहीं हो पाई उनसे जाँच पड़ताल करने की। अभियुक्त थे 120 बी के, क्यों नहीं उनसे पूछताछ हुई? किस कौन बचा रहा है उनको? क्यों नहीं उनकी पद से बर्खास्तगी हो रही है? क्यों नहीं उनके घर पर बुलडोजर चल रहा है? आगरा में पुलिस कस्टडी में मौत हो गई अरुण वाल्मीकि की, है हिम्मत योगी जी में उनके ऊपर बुलडोजर चलवाने की? इंद्रकांत मणि दुबे की हत्या हो गई महोबा में, है हिम्मत उस एसएसपी के घर पर बुलडोजर चलवाने की? योगी जी के मान का नहीं है। जिस आदमी के ऊपर एक मुकदमा हुआ, तीन दिन जेल में थे और संसद में जाकर फफक फफक कर रोने लगे, ऐसे बुजदिल आदमी के मान का नहीं है कि वो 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 बुलडोजर चला सके।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में उनकी सरकार आने वाली है।
वो दलित और पिछड़ों के घर पर बुलडोजर चला सकते हैं, दूसरे किसी पर हिम्मत नहीं है।
अखिलेश।
फिरोजाबाद के थाना मटसेना के गाँव आनंदी आलमपुर में राजेश नाम के व्यक्ति के घर में उसके ही दामाद को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया गया। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की छानबीन में जुट गई है। फिलहाल अभी आरोपियों का पता नहीं चल सका है।
संभल के असमोली विधानसभा के गांव शहबाजपुर कला में असदुद्दीन ओवैसी की जनसभा थी। असमोली से सपा की पिंकी यादव विधायक हैं। वहीं ओवैसी ने मंच से समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया था। वहीं पिंकी यादव समेत सपा पर जमकर हमला बोला। इस दौरान सपा कार्यकर्ता सभा स्थल के बाहर इकट्ठे हो गए और नारेबाजी करने लगे। गनीमत रही कि पुलिस ने तुरंत एक्शन लेकर हालात ठीक कर दिए। रामपुर की बिलासपुर विधानसभा में सपा कार्यकर्ताओं ने समाजवादी पार्टी सांसद आजम खान और बेटे अब्दुल्ला आजम की रिहाई को लेकर जोरदार प्रदर्शन किया, जिसमें समाजवादी पार्टी के नेता संतोष शर्मा के नेतृत्व में बिलासपुर के महेश गार्डन में सपा कार्यकर्ताओं ने एक विशाल सभा का आयोजन किया, जिसमें सैकड़ों की तादाद में सपा कार्यकर्ताओं ने मौजूद रहकर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के बाद सपी सपा कार्यकर्ताओं ने पैदल मार्च करते हुए रैली निकाली, जिसके बाद उप जिलाधिकारी बिलासपुर को राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन भी सौंपा गया, जिसमें समाजवादी पार्टी सांसद आजम खान और अब्दुल्ला आजम की रिहाई की मांग की गई।
हम पिछले छः महीने से आजम खां की रिहाई के लिए, उनके बेटे की रिहाई के लिए, उनके परिवार पर लगे फर्जी मुकदमों के लिए हस्ताक्षर अभियान और प्रदर्शन कर रहे हैं। पर प्रशासन जानबूझकर जो फर्जी मुकदमे लगाए गए हैं उन पर, वो सबके सब देशबस हैं, सबके सब बदले की भावना से लगाए गए हैं, क्योंकि वो एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने देश के विकास के लिए, रामपुर के विकास के लिए, प्रदेश के विकास के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। जो योगी ना पर कर पाए वो माननीय मोहम्मद आजम खां, अखिलेश यादव ने दोनों ने मिलकर प्रदेश में इतना अच्छा शासन चलाया जिसको आज भी जनता याद कर रही है।
रायबरेली में कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं, जिसके बाद एम्स ओपीडी में नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। इसके साथ ही मरीजों के लिए भी कई नई गाइडलाइंस जारी की गई हैं, जिसके तहत 7 जनवरी से हर विभाग में 40 नए और 20 पुराने मरीजों की ओपीडी होगी। इसी के साथ ही लोगों को कोविड गाइडलाइंस का सख्ती से पालन भी करना होगा।